बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Metallic solids, जैसे आप लोगों ने मॉलिक्यूलर सॉलिड पढ़ा, आयनिक सॉलिड पढ़ा, क्रिस्टलाइन सॉलिड पढ़ा, इसी तरह जो है हमारे पास आज का जो टॉपिक है वो है Metallic solids. अच्छा, Metallic solids के अंदर आप लोगों ने आयनिक सॉलिड में पढ़ा कि अगर बॉन्डेड पार्टिकल आयन हो, अगर बॉन्डेड पार्टिकल यानी जो पार्टिकल हैं उसके अंदर वो आयन हो और उनके दरमियान आयनिक बॉन्ड हो, तो फिर वो सॉलिड आयनिक सॉलिड कहलाते हैं। यहाँ पर भी हमने ऐसी बात की है कि ऐसे सॉलिड्स जिनके बॉन्डेड पार्टिकल मेटल एटम हो, क्या हो? अगर आप अकेला एटम लिखेंगे ना तो फिर वो कोवलेंट सॉलिड होंगे। और if the bonded particles are metal atoms and they are bonded together, और वो एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं through the metallic bond. Covalent bond आप लोगों ने पहले पढ़ लिया हुआ है, मैट्रिक में भी पढ़ा आप लोगों ने, आयनिक बॉन्ड भी पढ़ा है आप लोगों ने। आज जो हमारा Metallic bond का टॉपिक है वो समवट न्यू है फॉर you, यानी यूँ समझ लें उसके बारे में आप पहले इतना ख़ास नहीं जानते। उसके बारे में हमने समझना है कि वो Metallic bond कौन सा है, क्या होता है, वो किस तरह का होता है। उसके बारे में मुख्तलिफ थ्योरीज हैं जो उसको मुख्तलिफ अंदाज में उसको प्रेजेंट करती हैं, मुख्तलिफ अंदाज में उसको एक्सप्लेन करती हैं। सबसे पहली थ्योरी है electron pool theory या electron gas theory. ये जो एक साइंटिस्ट है उसका नाम है ड्रूड। क्या नाम है? ड्रूड। एक साइंटिस्ट है उसका नाम है ड्रूड, उसने इसको पेश किया, यानी सबसे पहले उसने इसको प्रपोज किया। किसको? Electron pool theory, या हम इसको electron gas theory भी कहते हैं। और इसको फिर फर्दर जो एक्सटेंड किया वो एक साइंटिस्ट है उसका नाम है लॉरन। लॉरन, क्लियर? तो यहाँ पर हम सबसे पहले ये बात करते हैं कि this theory was first of all proposed by Drude and further on it was extended by Loran. And then उन्होंने क्या कहा, इन दोनों लोगों ने मिलकर क्या कहा, इन्होंने कहा कि जितने भी मेटल एटम्स हैं, जितने भी उनके वैलेंस शेल में जितने भी इलेक्ट्रॉन होते हैं वो सारे इलेक्ट्रॉन लूज कर देते हैं। मेरी बात समझ में आ गई? कह रहा है कि मेटल एटम जो हैं जब वो स्ट्रक्चर में एग्जिस्ट कर रहे होते हैं तो they lose all of its or their valence electrons. वो अपने वैलेंस इलेक्ट्रॉन को लूज कर देते हैं, अपने वैलेंस इलेक्ट्रॉन को। जब उनके वैलेंस इलेक्ट्रॉन वहां से निकल जाते हैं तो वो जो मेटल एटम है they become cations, they become positive ions.
आप उसको मेटल केटाइंस कह सकते हैं। आप उनको क्या कह सकते हैं? मेटल केटाइंस कह सकते हैं। वो मेटल केटाइंस जो हैं they become joined with each other. एक मेटल केटाइन दूसरे मेटल केटाइन के साथ इन इलेक्ट्रॉन की बदौलत जो उन्होंने लूज किए हैं, वो इलेक्ट्रॉन आपस में मेटल केटाइन को बाहम जोड़ देते हैं। वो क्या करते हैं? आपस में मेटल केटाइंस को जोड़ देते हैं, और इनके दरमियान जो जुड़ने वाला ये वाला बॉन्ड है वो Metallic bond कहलाता है। क्लियर होगी बात? तो यहां पर सबसे पहले उसने क्या कहा? उसने कहा कि हर मेटल एटम इलेक्ट्रॉन लूज करके क्या बन जाता है? Positive ion. Clear? इस तरह ढेर सारे पॉजिटिव आयन बन जाएंगे। देखें ये इलेक्ट्रॉन जो लूज हो रहे हैं, क्लियर? हाँ जी, क्लियर होगा पॉइंट कि हर मेटल एटम अपने वैलेंस शेल में मौजूद इलेक्ट्रॉन को लूज कर देगा और वो मेटल केटाइन बन जाएगा। और इस तरह ढेर सारे मेटल एटम होंगे, क्योंकि मिलियन एटम्स हो सकते हैं वहां पर, और वो एटम्स जो हैं वो अपने सारे इलेक्ट्रॉन लूज करेंगे और इलेक्ट्रॉन का एक पूल बन जाएगा। क्या बन जाएगा? एक पूल ऑफ इलेक्ट्रॉन बन जाएगा। उस उन इलेक्ट्रॉन्स के पूल को हम इलेक्ट्रॉन क्या, इलेक्ट्रॉन गैस भी कहते हैं। क्या कहते हैं? यानी गैस ऑफ इलेक्ट्रॉन। अब यहां पर वो कह रहा है कि ये जो इलेक्ट्रॉन्स हैं ये इन मेटल केटाइंस को बाहम एक दूसरे के साथ जोड़ देंगे, एक दूसरे के साथ। मसलन यूं समझ लें ये केटाइन है और ये केटाइन है और इसके दरमियान में इलेक्ट्रॉन आ गए हैं। Electron is just like a gum, gum की तरह है। गम कैसे? मसलन देखें ना, इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज है, इसके ऊपर भी पॉजिटिव चार्ज है, इनको एक दूसरे के साथ जुड़ने के लिए नेगेटिव चार्ज चाहिए। वो नेगेटिव इलेक्ट्रॉन आ गए तो ये मेटल केटाइन दूसरे मेटल केटाइन के साथ बाइंड हो गया, जुड़ गया। अब ये जो बॉन्ड है इसको हम, इसको हम क्या कहते हैं? बोलिए, Metallic bond. इसको हम क्या कहते हैं? Metallic bond. क्लियर हो गया पॉइंट? हाँ जी, क्लियर हो गया पॉइंट। तो हमने ये देखा कि हर मेटल एटम इलेक्ट्रॉन लूज करता है और पॉजिटिव आयन बन जाता है, और पॉजिटिव आयन जो इलेक्ट्रॉन निकलते हैं वो इलेक्ट्रॉन के, का पूल बनाते हैं, और इस तरह जो मेटल केटाइन हैं वो इलेक्ट्रॉन के कीमत बदौलत जो है इलेक्ट्रॉन की वजह से एक दूसरे के साथ जुड़ जाते हैं, और इनके दरमियान जो जुड़ने वाला या जोड़ने वाला बॉन्ड है वो Metallic bond कहलाता है। अब सबसे पहले इनके बारे में थोड़ी सी बातें हैं वो ज़रा समझ लें।
उसने कहा कि जितने भी मेटल केटाइंस हैं they are at fix distance from other metal cation. एक जो मेटल केटाइन है वो दूसरे मेटल केटाइन से एट अ फिक्स डिस्टेंस है, एक मेजरेबल डिस्टेंस है उनके दरमियान। और ये जो इलेक्ट्रॉन मैंने हर के साथ साथ अटैच कर दिया है, बेसिकली वो कह रहा है ये इलेक्ट्रॉन भी हर मेटल एटम के साथ अटैच नहीं है। मसलन जिसने इलेक्ट्रॉन लूज किए हैं, फर्ज करें उसके वैलेंस शेल में दो इलेक्ट्रॉन हैं, तो वो दो निकलने के बाद उसके साथ बाइंडिंग नहीं रहेंगे, वो पूरी क्रिस्टल में घूमना शुरू कर देंगे। पूरी क्रिस्टल में यूं समझ लें कि जब वैलेंस शेल से इलेक्ट्रॉन निकल गया तो फिर वो उसका इलेक्ट्रॉन नहीं है, वो फिर निकल कर फिर पूरी क्रिस्टल में घूमेगा। तो हम इलेक्ट्रॉन को किसी पर्टिकुलर एटम से अटैच नहीं कर सकते, हम कहते हैं कि वो इलेक्ट्रॉन पूरी क्रिस्टल के इलेक्ट्रॉन हैं, वो पूरी क्रिस्टल के इलेक्ट्रॉन हैं, और वो जो मेटल आयन हैं वो एक दूसरे से एट अ मेजरेबल डिस्टेंस है, और उन मेटल केटाइंस ने एक दूसरे के साथ बाइंडिंग डेवलप कर ली है with the help of these electrons. Clear होगी बात? इसको हम Metallic bond कहते हैं। इसको हम क्या कहते हैं? अब metallic bond according to electron pool theory क्या हुआ? क्या हुआ बोलिए? इसके मुताबिक क्या हुआ? The force, ऐसी फोर्स विच बाइंड, जो बांधती है the metal cations, metal cations to a number of electrons within its sphere of influence. ये भी मैं बताता हूं क्या लिख रहा है इसको। Is called metallic bond. Clear? देखें वो कह रहा है फर्ज करें इसमें से दस, दस मेटल केटाइन की मैं एग्जांपल दे रहा हूं कि दस मेटल केटाइन हैं, उनके कुर्बो जवार में उनके जो ज़ेरे असर इलेक्ट्रॉन हैं, जो उनके करीब करीब इलेक्ट्रॉन हैं, उन्होंने दस मेटल केटाइन को बांध लिया है। मेरी बात समझ में आ गई? अब उनके दरमियान जो बाइंडिंग फोर्स है वो Metallic bond कहलाती है। समझ आ गई बात की? ये कि एक एग्जाम्पल दे रहा हूं। वो कह रहा है कि ढेर सारे इलेक्ट्रॉन हैं जिन्होंने ढेर सारे मेटल केटाइन को आपस में जोड़ दिया है, उनके दरमियान जो जोड़ने वाली फोर्स है वो क्या कहलाती है? Metallic bond. समझ आ गई मेरी बात की? तो हमने इसको कैसे पढ़ा? The force, the Which binds metal cations to a number of electrons within its sphere of influence is called metallic bond. Clear होगी बात? कोई कंफ्यूजन है तो पूछ लें। जी, स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस को उसके ज़ेरे असर जो हैं, स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस मतलब वो जो पूरा स्फीयर है ना जिसके अंदर आप जिसको मतलब इमेजिनरी एक आप डील कर रहे हैं एक सिस्टम को कि उसके अंदर जो है जो उसके करीब करीब उसके इलेक्ट्रॉन्स हैं जो उसको बांध रहे हैं उसकी वो बात कर रहा है।
एक्सक्यूज मी सर, अभी आपने कहा था जब वो इलेक्ट्रॉन लूज कर देंगे तो उनके नहीं रहेंगे, तो उन इलेक्ट्रॉन को
जी नहीं रहेंगे तो वो उसके थोड़ी हैं। मतलब फर्ज करें एक एटम ने एक इलेक्ट्रॉन लूज किया है तो उसके तो नहीं है, लेकिन जो उसको बांध रहे हैं जिसको जोड़ रहे हैं वो तो उसी के इन्फ्लुएंस में आ रहा है ना।
वो ये वाले इलेक्ट्रॉन होंगे जो वो लूज।
नहीं, जरूरी नहीं है, कोई भी हो सकता है, कोई भी हो सकता है इलेक्ट्रॉन, बस उसको जोड़ रहे हैं। आगे चलकर और आपको क्लियर होगा क्योंकि अगली जो valence bond theory है, ये एक साइंटिस्ट है जिसका नाम है एल पॉलिंग, इसने पेश की। अब देखें इसने टोटल बात उलट कर दी। इसने कहा कि metallic bond कोई, कोई डिफरेंट कैटेगरी का बॉन्ड नहीं है, बल्कि वो एक कोवलेंट बॉन्ड ही है। Metallic bond is the covalent bond, बल्कि इसने एक लफ्ज यूज किया metallic bond is essentially a covalent bond. कहता है जरूरी है कि metallic bond एक कोवलेंट बॉन्ड है, लेकिन इस कोवलेंट बॉन्ड और आम जो कोवलेंट बॉन्ड है उसमें फर्क यह है, ये एल पॉलिंग कह रहा है, कह रहा है फर्क यह है कि आम कोवलेंट बॉन्ड फिक्स है, दो एटम्स के दरमियान फिक्स है, लेकिन ये कोवलेंट बॉन्ड घूमता फिरता रहता है, कभी यहां कभी वहां कभी वहां। मेरी बात समझ में आ गई? तो इस घूमने फिरने के लिए जो लफ्ज इस्तेमाल होता है केमिस्ट्री में उसको कहते हैं डीलोकलाइज्ड। क्या कहते हैं? डीलोकलाइज्ड, घूमना फिरना, और लोकलाइज होता है एक जगह रहना। वो कह रहा है कि एल पॉलिंग ने valence bond theory पेश की मेटल एटम को एक्सप्लेन करने के लिए metallic bonding को, और उसने कहा कि metallic bonding जो है या metallic bond जो है is essentially a covalent bond. Metallic bond is
Essentially covalent bond
essentially a covalent bond and that covalent bond is not localized. That covalent bond is not localized.
is not localized.
वो लोकलाइज नहीं है, वो एक जगह नहीं है, but delocalized throughout the crystal, पूरी क्रिस्टल में घूमता फिरता रहता है। इसके बाद उसने यानी फर्दर जो है इसके बारे में कोई आपके सिलेबस में कोई एक्सप्लेनेशन नहीं प्रेजेंट। क्लियर?
अब आ जाते हैं molecular orbital theory की तरफ। या यानी कि एक कॉन्सेप्ट आपको पहले metallic bonding electron pool theory ने दिया metallic bond के बारे में, उसने डिफरेंट कॉन्सेप्ट पेश किया, और valence bond theory L Pauling ने एक डिफरेंट कॉन्सेप्ट दिया। अब जो है molecular orbital theory जो है इसको मॉडर्न ट्रीटमेंट भी कहते हैं। मॉडर्न ट्रीटमेंट कि मतलब ये रिसेंटली डेवलप हुई है। अब इसने क्या कहा, molecular orbital theory ने क्या कहा, उसने कहा कि वो ऑर्बिटल्स, ऑर्बिटल्स, ऑर्बिटल्स के बारे में मैं आपको थोड़ा बता दूं, पता ही है बल्कि। ऑर्बिटल्स, सबसे पहले हम शेल की बात कर लेते हैं, के एन, इसके बाद सब शेल आते हैं एस एफ, क्लियर। फिर इसके बाद ऑर्बिटल आते हैं, एस के अंदर खुद ही सब शेल है, खुद ही ऑर्बिटल है, पी के अंदर तीन है और डी के अंदर D X Y, D Z X, D X square dash Y square और डी जी स्क्वायर, और एफ के अंदर सात हैं और इसके अंदर पांच हैं और इसके अंदर और ये <coughs> ओके होगी बात। अब हमें ये बात समझ आ गई कि ऑर्बिटल्स जो हैं उसके अंदर मैक्सिमम दो इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं, किसी भी ऑर्बिटल के अंदर दो से ज़्यादा नहीं आ सकते। मसलन आपको पता है पी में छः इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो इसके अंदर तीन ऑर्बिटल हैं, तीनों के अंदर दो दो इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे। डी में दस इलेक्ट्रॉन आते हैं तो इसके अंदर पांच है, दोनों में पांचों में क्या आ जाएंगे, दो दो। एफ के अंदर सात हैं तो चौदह इलेक्ट्रॉन, फोर्टीन इलेक्ट्रॉन आते हैं एफ में, तो हर में कितने कितने आ जाएंगे। यानी सिंपल वर्ड्स में ये बात क्लियर हो गई कि किसी भी ऑर्बिटल में मैक्सिमम टू इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं। मैक्सिमम अगर उसके अंदर टू इलेक्ट्रॉन्स हों तो वो ऑर्बिटल कंप्लीटली फिल्ड ऑर्बिटल कहलाता है। वो ऑर्बिटल क्या कहलाता है? कंप्लीटली फिल्ड ऑर्बिटल कहलाता है। और अगर उसके अंदर एक इलेक्ट्रॉन हो, कितना इलेक्ट्रॉन हो? एक, then it is called half filled या पार्शियली फिल्ड। अगर उसके अंदर एक इलेक्ट्रॉन हो तो वो हाफ फिल्ड भी कह सकते हैं आप उसको, पार्शियली फिल्ड भी कह सकते हैं, और ये भी कह सकते हैं कि इसके पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है। तीनों लैंग्वेजेस इस्तेमाल हो सकती हैं। अब यहां पर वो ये कह रहा है, molecular orbital theory कहती है, कहता है कि मेटेलिक वो ऑर्बिटल, वो जिनमें पार्शियली, जिनमें कंप्लीटली फिल्ड इलेक्ट्रॉन है, यानी जो कंप्लीटली फिल्ड ऑर्बिटल हैं, वो हमेशा लोकलाइज होंगे। Metallic bonding में वो हमेशा क्या होंगे?
Localized.
मेरी बात क्लियर हो गई? वो orbital which are completely filled they are localized, but वो ऑर्बिटल जिन, जिनके अंदर या जो पार्शियली फिल्ड हैं, जिनके अंदर एक एक इलेक्ट्रॉन है, वो दूसरे पार्शियली फिल्ड के साथ कंबाइन होकर एक मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनाएंगे।
Completely.
क्या बनाएंगे?
Molecular orbital.
मेरी बात समझ में आ गई? उसने कहा क्या है? उसने कहा कि वैलेंस इलेक्ट्रॉन जो हैं वो दूसरे के साथ मिलकर क्या बनाएंगे? Molecular orbital. वो जो ऑर्बिटल मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनेंगे वो they are not localized, they are delocalized. इसने जरा बात डिफरेंट की थी। इसने क्या कहा था? इसने कहा था कोवलेंट बॉन्ड है Metallic bond और वो लोकलाइज नहीं है, वो थ्रू आउट डीलोकलाइजेशन है। इसने डिफरेंट बात की है। इसने कहा वो ऑर्बिटल जो कंप्लीटली फिल्ड है वो लोकलाइज्ड है और जो पार्शियली फिल्ड है वो दूसरे पार्शियली फिल्ड के साथ कंबाइन होकर मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनाते हैं। क्या बनाते हैं? और वो जो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल हैं वो डीलोकलाइज्ड हैं थ्रू आउट the crystal. और कह रहा है मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, कई मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स बनेंगे और उनके दरमियान में एनर्जी गैप होगा। मिसाल के तौर पर मैं आपके सामने लिखता हूं ऐसे, देखें ये मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल हैं, इनके दरमियान में एनर्जी गैप है। क्या है? और इसकी वजह से हम इसे बैंड्स ऑफ एनर्जी भी कहते हैं। ये जो है इनको हम क्या कहते हैं? ये जो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल हैं इनके दरमियान एनर्जी गैप है और इन गैप्स की वजह से हम इन्हें क्या कहते हैं? बैंड्स ऑफ एनर्जी कहते हैं। और इस वजह से इस थ्योरी को band theory भी कहा जाता है। इस थ्योरी को band theory भी कहा जाता है। क्लियर हो गया point? It is okay for you? शाबाश। This was so easy, आसान सी बात थी, that has become clear to you. ठीक है, अब आगे जो है हमारी Properties हैं Metallic solids की, वो उसमें कोई मुश्किल बात नहीं है, बहुत सारी बातें आपने ऑलरेडी पढ़ी हुई हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं इलेक्ट्रॉनिक conduction की। इलेक्ट्रॉनिक conduction या electrical conduction जो है, electrical conduction कह लें। Electrical conduction ये होती है कि किसी सॉलिड में से, जैसे Metallic सॉलिड है, सोडियम, अ, सोडियम है या आयरन है या कॉपर है या एल्यूमिनियम है, इनमें से बिजली गुजर जाती है, इनमें से इलेक्ट्रिसिटी पास कर जाती है। आपसे सवाल पूछा जाए तो आप सिंपल ये कहेंगे इनमें से बिजली इसलिए गुजर जाती है because they have free electrons. ये देखिए पूरी क्रिस्टल के अंदर फ्री इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है, इसलिए वो चार्ज लेकर ऑब्वियसली जो है they will move to other place और एक जगह से बिजली जो है वो दूसरे सिरे तक पहुंच जाएगी। इसको हम कहते हैं electrical conduction. क्लियर?
उसके बाद है Thermal conduction. Thermal conduction ये होता है कि आपके पास एक सॉलिड है, लोहा है, लोहे का रॉड आप चूल्हे में रख देते हैं, उसका एक एंड गर्म करते हैं, थोड़ी देर के बाद दूसरा एंड भी गर्म हो जाता है। उसकी वजह क्या होती है? आपको पता है कि उसके अंदर फ्री इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन उधर से एनर्जी एब्जॉर्ब करेंगे और they will move to the cooler part, colder part. एक बात। दूसरी बात यह है कि जैसे ही वो अगले इलेक्ट्रॉन से कोलाइड करेंगे तो वो एनर्जी ट्रांसफर करते जाएंगे, एक जगह से एनर्जी वो ट्रांसफर करके दूसरे में और दूसरा तीसरे में, एंड सो ऑन।
हीट
ये प्रोसीजर जारी रहेगा अनटिल दोनों साइडों का टेम्परेचर सेम हो जाए।
सेम हो जाएगा।
उस वक्त तक हीट जो है दूसरे सिस्टम तक फ्लो करती रहेगी। इसको हम कहते हैं Thermal conduction. कि आपसे सवाल पूछा जा सकता है कि जो मेटल एटम्स हैं या Metallic solids हैं, they are conductors of heat, how explain this answer, या they are conductors of electricity, कैसे? तो ये आपको दोनों बातें तकरीबन मिलती जुलती हैं, आपको दोनों बातें क्लियर होनी चाहिए। क्लियर? अब अगला पॉइंट है metallic lustre. लस्टर कहते हैं चमक को। कह रहा है कि जब कोई मेटल है, मसलन ऊपर से बिल्कुल वो ब्लैक कलर की हो चुकी है, लोहा है, आप उसको तोड़ देते हैं तो अंदर से बड़ी शाइनिंग सरफेस नज़र आती है। कभी देखा आपने ये बात कि अगर आप मेटल को फ्रेशली कट करें, एक तो नई है, नई की तो बात अलग है ना, उस, उसको भी फ्रेशली कट किया होता है। जब पुरानी मेटल हो जाती है, अगर आप उसको फ्रेशली कट करें, तोड़ें, तो उसके अंदर से एक शाइनिंग सरफेस दिखाई देती है।
शाइनिंग पैदा
उसकी शाइनिंग सरफेस की ये एबिलिटी जो है metallic lustre कहलाती है। क्या कहलाती है? Metallic lustre कहलाती है। Metallic lustre को हम कैसे एक्सप्लेन करेंगे कि वो लस्टर क्यों नजर आती है, या हम उसको लस्टर क्यों कहते हैं, या उसके अंदर शाइनिंग क्यों नजर आती है? अब आप जरा सुन लें, समझ लें इस बात को। आपको पता है मेटल एटम्स के अंदर आपने देखा है, जरा गौर से समझें, metallic lustre क्या चीज है। इसको समझने से पहले आप लोगों ने देखा होगा कि बच्चे पत्थर के ऊपर पत्थर मारते हैं और वहां से लाइट नजर आती, चिंगाड़े निकलते हैं।
वो किस चीज़ के होते हैं, वो कैसे निकलते हैं, उस बात को अंडरस्टैंड कर लेंगे तो ये बात भी समझ आ जाएगी। देखें, होता यह है कि जब आप किसी किसी लोहे को या किसी भी पत्थर को पत्थर के ऊपर मारेंगे तो वहाँ चूँकि एटम्स हैं उनको एनर्जी मिलेगी। क्या मिलेगी? आपने मारा तो उसको एनर्जी मिली। अब एनर्जी मिलने से क्या होता है, मसलन फ़र्ज़ करें आप इसको एनर्जी देंगे तो ये जो इलेक्ट्रॉन है ये एक्साइट करके जंप करके बाहर वाले ऑर्बिट में आ जाएगा। जब किसी भी मेटल एटम को आप एनर्जी देंगे, थोड़ी सी एनर्जी देंगे, तो इसके जो इलेक्ट्रॉन है वो जंप करके, इस प्रोसेस को एक्साइटेशन कहते हैं। एक्साइटेशन क्या कहते हैं? एक्साइटेशन। ये प्रोसेस कहलाता है एक्साइटेशन। एक्साइटेशन कि जब आपने किसी भी मेटल एटम को हीट किया, थोड़ी एनर्जी दी, थोड़ी भी एनर्जी दी, इवन पत्थर के ऊपर पत्थर मारा, लोहे के ऊपर लोहा मारा, थोड़ी एनर्जी दी, उससे इलेक्ट्रॉन जंप करके बाहर वाले ऑर्बिट में आ गए। इस प्रोसेस को एक्साइटेशन कहा जाता है। और याद रख लें, excitation is not a longer process, it is a very short time process. इतना शॉर्ट लिव्ड है कि जैसे ही इलेक्ट्रॉन आया वापस भी चला गया, उसने वापस भी जाना है, या तो वही चला जाएगा या उसकी जगह कोई और चला जाएगा, लेकिन वापस की वैकेंसी फिल होनी है। इसका मतलब इसमें से कोई भी इलेक्ट्रॉन दोबारा वापस जाएगा, वो या कोई और, और ये जब वापस जाएगा, इस प्रोसेस को हम कहते हैं डी एक्साइटेशन। क्या कहते हैं? D excitation. इसका मतलब एक्साइटेशन हुई और डी एक्साइटेशन हुई, एक्साइटेशन हुई और और इसके रिजल्ट के तौर पर जब डी एक्साइटेशन होगी तो जो उसने एनर्जी एब्जॉर्ब की है वो in the form of photon of light, in the form of light emit होगी, in the form of light emit होगी और हमें वहां पर चमक नजर आएगी। Clear point? अब यहां पर वो ये कह रहा है, ये प्रोसेस यही होगा हमेशा, जहां पर भी आपको मेटल के ऊपर मेटल के स्ट्राइक करने से लाइट नजर आती है, प्रोसेस यही होगा, एक्साइटेशन डी एक्साइटेशन। एक्साइटेशन होगी, इलेक्ट्रॉन जंप करके बाहर आ जाएंगे और आप उस एटम को एक्साइटेड एटम भी कह सकते हैं। जिसका इलेक्ट्रॉन जंप करके बाहर आया उसको आप क्या कह सकते हैं? एक्साइटेड एटम भी कह सकते हैं। और एक्साइटेड एटम जो है वो जब दोबारा उसका इलेक्ट्रॉन वापस जाएगा तो वो डी एक्साइटेशन हो जाएगी, और डी एक्साइटेशन के बाद वहां से एनर्जी एमिट होगी, वहां से, और energy in the form of light emit होगी और वहां से हमें चमक नजर आएगी। अब यहां पर वो ये क्या रहा है, कह रहा है जब आपने फ्रेशली कट मेटल आपने सामने रखी सूरज की रोशनी पड़ी, सूरज की रोशनी ने मेटल एटम्स को एक्साइट कर दिया, यानी उसके इलेक्ट्रॉन को एक्साइट किया, तो मेटल एटम भी एक्साइटेड हो गए। जब वो डी एक्साइट हुए तो वहां से लाइट एमिट हुई, और लाइट जब एमिट हुई तो वो सरफेस से शाइनिंग जो एमिट हुई उससे हमें वो जो उसकी सरफेस है वो शाइनिंग नजर आई, उसकी सरफेस जो हमें शाइनिंग नजर आई। समझ आ रही मेरी बात की? कोई कंफ्यूजन आए तो पूछ लें। वो जो लाइट होगी वो उसकी सरफेस से रिफ्लेक्ट होगी और फिर वो उसकी जो सरफेस है वो हमें, उसकी लुक जो है वो हमें शाइनिंग दिखाई देगी। Clear point? अब आखिरी पॉइंट रह गया है मैलिएबल एंड डक्टाइल। इनके बारे में लास्ट टाइम मैंने आपको बताया था। अब होता क्या है आपको पता है, ये मेटल एटम्स हैं, जरा गौर से सुने। हम अगर स्ट्रेस लगाएं सोडियम क्लोराइड के ऊपर या किसी भी आयनिक कंपाउंड के ऊपर तो वो ब्रिटलनेस शो करता है, वो टूट जाता है। लेकिन जो आयनिक सॉलिड्स हैं they do not show such sort of brittleness. वो क्या शो करते हैं? वो malleability, malleability and ductility के बारे में आपको बता दूं। कॉपर है ना, कॉपर, आप उससे चादरें भी बना सकते हैं, शीट्स, और आप उससे तारे भी बना सकते हैं। बना सकते हैं तारें। तारें कैसे बनती हैं? अगर आप कोई भी स्टील मिल विजिट कर लें, होता क्या है, एक मोटा सा ब्लॉक आ रहा है, उसको प्रेसिंग करते जाते हैं। जब वो एंड पर ब्लॉक पहुंचता है, रोलर से गुजरता हुआ, तो वो जो है वो बिल्कुल बारीक शीट में कन्वर्ट हो जाता है। जैसे पेटियों की शीट होती है, चादरें होती हैं, सेफ अलमारियां जिससे बनती है। देखिए कितनी लोहे की कितनी बारीक शीट है सेफ अलमारी वाली। तो बेसिकली ब्लॉक को प्रेस कर करके बनाया जाता है। अच्छा, वो कह रहा है कि ये जो है ये मैलिएबल क्यों है, ये क्यों ऐसे पतली हो जाती है, इसके पतली होने की वजह क्या है? मैंने आपके सामने मेटल के एटम बनाए हैं। वो कह रहा है जब इनके ऊपर हम स्ट्रेस लगाएंगे तो ये मेटल एटम स्लिप हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे? स्लिप हो जाएंगे। वो एक दूसरे के ऊपर से स्लिप होंगे। जब स्लिप होंगे कुछ आगे चले जाएंगे, कुछ पीछे हो जाएंगे, और इनके स्लिपिंग से जो है इनकी जो थिकनेस है वो कम होनी शुरू हो जाएगी। इनकी जो थिकनेस है वो, और इस प्रॉपर्टी या एबिलिटी को malleability and ductility कहते हैं। इस वजह से हम इसको मैलिएबल एंड डक्टाइल कहते हैं। जितने भी मोस्टली जो Metallic solids हैं वो क्या है? Malleable and ductile. Clear? इनका स्ट्रक्चर टूटे बगैर कन्वर्ट हो जाता है। इनका स्ट्रक्चर क्लियर? कोई कंफ्यूजन है तो पूछ लीजिए। ठीक है भाई, आज का हमारा लेक्चर यहाँ तक है, तो नेक्स्ट होपफुली एक लेक्चर रह गया है, वो इंशाल्लाह हम नेक्स्ट कमिंग लेक्चर में डिस्कस करेंगे। Thank you very much, अल्लाह हाफिज़।